बिहार विदान सबा में दूसरे दिन हुए विपक्ष के हंगामे के बाद अब मुझफर पुर हिट एंड रन केस का मुख्य आरोपी और बीज़ेपी नेता मनोज बैठा ने सरेंडर कर दिया है मनोज बैठा ने मंगलवार तड़ के तीन बजे मुझफर पुर थाने में सरेंडर किया है जिसके बाद पुलिस ने बैठा को पटना सित पीम सीच में भरती कराया है आपको पता दे कि मनोज का दुरगटना के दौरान लगी चोटो का यहां पर इलाज होगा बीतेश अनिवार को सीता मड़ी और मुझफर पुर के बीच एनिच सेवन सेवन पर हुए सड़क दुरगटना में नौ स्कूली बच्चो की मौथ हो गई थी बताया जाता है कि मनोज बैठा अपनी बोलेरो गाड़ी से सीता मड़ी के मुझफर पुर की तरफ आ रहा था रास्ते में मीनापुर्थाना के धरंपुर दाव में उनकी गाड़ी ने पहले एक महिला और पुरिश को टकर मारी इस टकर के बाद भागने की फिराग में मनोज बैठा ने सड़क की नारे बच्चो को कुचल डाला बच्चे स्कूल से घर के तरफ लोट रहे थे लेकिन मौके पर ही नौ बच्चो की मौथ हो गई और कई गंभी रूप से घायल हो गए